चलिए दोस्तों, बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा है the least number that must be subtract from six three five two two to make the result of perfect square. यानी एग्जामिनर ने क्या कहा कि इसमें से मैं क्या नंबर माइनस करूँ कि वो जो है ना, वो नंबर जो आए वो मेरे पास परफेक्ट स्क्वायर हो। तो उसको परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हम देखिए जब परफेक्ट स्क्वायर बनाएँगे तो परफेक्ट स्क्वायर यानी इसको अगर मैं रूट में ले लूँ तो इसके अंदर से जो परफेक्ट स्क्वायर की वैल्यू वही मेरी रूट से बाहर आएगी। तो देखिए जब किसी नंबर को हम परफेक्ट स्क्वायर बनाते हैं तो हम क्या करते हैं, लास्ट के दो नंबर को हम छोड़ देते हैं, क्योंकि मुझे ये कंफर्म नहीं है, क्योंकि इसमें से मुझे कुछ माइनस करना है तो मुझे कंफर्म नहीं नंबर, बट मुझे दो नंबर छोड़ने का जो तीन नंबर है इनका मुझे पता है कि ये किसके आसपास होने चाहिए। तो वो एक ऐसा नंबर होना चाहिए जिसका मैं स्क्वायर करूँ वो इसके बराबर हो या इससे छोटा हो, इससे बड़ा ना हो। तो मैं 25 का स्क्वायर करूँगा तो इसके बराबर जाएगा, यानी कि 25 वो जो नंबर होगा उसका जो लास्ट के दो नंबर होंगे वो 25 होंगे। अब देखना है कि यहाँ पर क्या होगा, ये मुझे नहीं पता कि भाई यहाँ पे क्या होगा, तो मुझे एज्यूम करना पड़ेगा कि मैं ऐसा नंबर लूँ जिसका स्क्वायर करूँ मैं वो इसके आसपास हो। तो टू का स्क्वायर करूँगा तो मेरे पास फोर होगा, फोर का स्क्वायर करूँगा सिक्सटीन होगा। तो पहले मैं यहाँ ले लेता हूँ टू, तो ये टू फिफ्टी टू का अगर मैं इससे मल्टीप्लाई करूँगा आपका तो मेरे पास में दो दूनी चार हो जाएगा, दो दूनी चार होगा, पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस हो जाएगा आपका, और पच्चीस दूनी पचास और सौ हो जाएगा। इसको जब मैं ऐड करूँगा तो ये फोर ज़ीरो फाइव थ्री और सिक्स हो जाएगा। और इसमें से अगर मैं six three five two two को अगर माइनस करूँगा तो मेरे पास कितना आएगा आपका ये आठ चार बारह और ये बचेगा मेरे पास में वन यानी एटीन, यानी कि वो नंबर मेरे पास जो होगा वो एटीन होगा जिसको मैं इसमें से माइनस करूँगा और मेरा परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। बट चलिए इस तरीके से तो आप सोल्व कर ही लेंगे, या फिर आप इसे इस तरह से कर सकते हैं डायरेक्ट कि इसमें से माइनस किया फिर आपने परफेक्ट स्क्वायर चेक किया। कैसे जरा देखिए, six three six three five two two में से मैंने माइनस किया एटीन पहले, तो मेरे पास चार आया, जीरो आया, फाइव आया, थ्री आया, सिक्स आया। अब ये मेरा क्या होगा, ये इसका मैं अगर रूट निकालूंगा क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वायर है तो रूट निकलेगा निकले बाहर, तो हम देखते हैं रूट से बाहर निकालने के लिए कि ये लास्ट का यूनिट नंबर क्या है। तो लास्ट का यूनिट नंबर जो बन रहा है वो टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर बनेगा, और मैं एट का स्क्वायर करूंगा तो भी मेरे पास में यूनिट नंबर फोर आएगा क्योंकि सिक्सटी फोर आएगा इसका। फिर उसके बाद क्या करते हैं हम लोग दो नंबर छोड़ देते हैं लास्ट से, फिर देखते हैं ये किसके आसपास है, ट्वेंटी फाइव का, तो ट्वेंटी फाइव मैं इसके आगे लिखूंगा और ट्वेंटी फाइव मैं इसके आगे लिखूंगा। अब मुझे देखना है कि इन दोनों में से कौन सा मेरा इसका करेक्ट आंसर होगा। तो इस ट्वेंटी फाइव को अगले नंबर से मल्टीप्लाई कर दीजिए छब्बीस से, यानी पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस, और इसमें आप पच्चीस जोड़ दीजिए तो ये हो जाएगा आपका छः सौ पचास। अब देखिए अंदर वाला नंबर, अगर ये वाला नंबर छोटा है तो आपका छोटे वाला इसका परफेक्ट स्क्वायर होगा, यानी कि टू फाइव टू इसका परफेक्ट स्क्वायर होगा। तो मुझे पता लग गया कि ये मेरा ऑप्शन ए ही इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट है। बट अगर आप इससे भी नहीं करना चाहते और इसे थोड़ा सा ओरली करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं, जरा ध्यान से देखिए जरा।
देखिए, एग्जामिनर ने मुझे क्या कहा कि भाई ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर चाहिए तो परफेक्ट स्क्वायर की कंडीशन होती है। क्या कंडीशन होती है परफेक्ट स्क्वायर की कंडीशन? कि अगर मैं एक का स्क्वायर करूँ तो मेरे पास वन आएगा, टू का स्क्वायर करूँ तो मेरे पास में फोर आएगा, थ्री का स्क्वायर करूँ तो मेरे पास में कितना नाइन आएगा, फोर का स्क्वायर करूँ तो मेरे पास सिक्सटीन आएगा, फाइव का स्क्वायर करूँ तो मेरे पास में ट्वेंटी फाइव आएगा, सिक्स का स्क्वायर करूँ तो मेरे पास में थर्टी सिक्स आएगा, सेवन का स्क्वायर करूँ तो मेरे पास फोर्टी नाइन आएगा और एट का स्क्वायर करूँ तो मेरे पास सिक्सटी फोर आएगा, नाइन का स्क्वायर करूँ तो मेरे पास में क्या एटी वन आएगा और टेन का स्क्वायर करूँगा तो मेरे पास में हंड्रेड आएगा। यानी कि कोई भी नंबर परफेक्ट स्क्वायर तब नहीं हो सकता जब उसके लास्ट में ओनली फॉर सिंगल ज़ीरो या फिर उसके यूनिट नंबर टू हो या उसका यूनिट नंबर थ्री हो या उसका यूनिट नंबर आपका सेवन हो या उसका यूनिट नंबर एट हो। अगर इन में से कोई भी एक नंबर उसके अंदर है, उसके मतलब उसमें है यूनिट में, तो वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकता। बात रही ज़ीरो की, तो ज़ीरो सिंगल ज़ीरो का भी परफेक्ट स्क्वायर बनाता नहीं, उसके लिए हमें से डबल ज़ीरो चाहिए। तो इसी रूल को हम यूज़ करेंगे, हम डायरेक्ट क्या करेंगे, यहाँ से ऑप्शन की मदद से इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ से 18 माइनस करेंगे तो यूनिट नंबर मेरा फोर आ रहा है, इसका मतलब ये मेरा परफेक्ट स्क्वायर हो सकता है। 20 माइनस करूँगा इसमें से तो यहाँ यूनिट नंबर कितना आ रहा है मेरा फोर आ रहा है, तो इसका मतलब ये तो मेरा हो ही नहीं सकता क्योंकि टू आ रहा है। अगर मैं यहाँ से आपका 24 माइनस करूँगा तो मेरे पास में आठ चार बारह आठ आ रहा है, तो अगर आठ आ रहा है तो ये भी मेरा परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकता। थर्टी माइनस करेंगे तो ये मेरे पास टू बच रहा है, तो ये भी मेरा परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकता। यानी कि जो ऑप्शन मेरे पास में ए है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट है। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।